हेलो फ्रेंट स्वागत हमारी यूट्यूब के में कुछ जैसा कि आप जानते कि मैं इस्टील से इट्रेट वीडियो बनाता हूं हमेशा आपके लिए यहां पर हमारे पास स्टेनलेस स्टील का गेट है तो बहुत सारा कमेंट आ रहा था कि किस तरह से स्टील गेट जो होता है यहां पर देख सकते है गेट आपको दिख रहा है यहां पर यहां पर देख सकते हैं और नीचे में भी जो इस तरह का आप अगर ग्रील या ठीट बनाते हैं तो तो बहुत धाय लोगों का confusion होता है कि इसका क्या प्राइज होगा और किस तरह से यह मिलते हैं मार्किट में तो मैं जैसा कि यहां पर वेश्ट पंगाल में हूं तो यहां पर बहुत सारा बहुत अलग-अलग हिसाब है और otherwise जैसे जो बिहार से हैं और यूपी से हैं या फिर म अगर में बनवाना चाहते हैं तो आपको यह भी पता चलेगा कि किस तरह से एक अनुमान मिल जाएगा कि क्या रेट में बनते हैं किस तरह से बनते हैं तो सबसे पहले हम आपको इस गेट का साइज को दिखा देते हैं कि यहां पर आप देख सकते हैं यह मैंने यह लग- बड़ा है और अगर मैं हाइट की इसकी बात करूँ तो आप देख सकते हैं लगभग यहां पर साथ फीट चला जा रहा है उपर आप अंदाजा लगा सकते हैं यह चार बैसाथ का है लेकिन इसमें रौंड है अगर यह बहुत किसी का यह स्क्वार होता है तो अलग है तो आपको पता होगा कि यह ग्रील गेट है बहुत कोई नहीं समझ रहे तो उसको बता दो कि बहुत सारा होता है जो और रूम के लिए गेट जो होते हैं तो वह पूरा पैक होता है श्टील का सीट दिया हुआ होता है लेकिन यह हमारा ग्रील प्राइस को कल्कुलेट कर लेंगे कि यह कितना हो सकता है तो यहां पर हमारा काटा ओन हो गया है देख सकते मैंने ओन कर दिया है तो चलिए अभी हम लोग फटा-फट इसको कर लेंगे वजन तो तो मैंने यहां पर इसको वजन कर लिया है देख सकते मैंने यहां पर दीक रहा होगा 27 केजी 950 ग्राम और सामने से तो यहां पर आप देख सकते हैं कि इसका जो वजन हुआ है वह 28 केजी क्या आसपास हुआ है हम इसको 30 केजी मानेंगे कि बहुत क्यूंकि बहुत सारा होता है कि 19-20 हो जाता है तो सबसे पहले बता दें कि यह जो गेड बना हुए या 18 गेज पायप का बना गेज की बात कर रहे हैं और यहां पर यह जो सीट लगा हुआ है यह भी 18 गेज का है तो इसका अगर हम 30 केजी भी एपरोक्स अगर वजन को धरते हैं तो अभी जो मार्केट करेंट प्राइस चल रहा है तो साड़े 300 से 400 रुपए से स्टार्टिंग हो जाता है बहुत से होगा तो उसका कोश्ट थोड़ा ज्यादा होता है वह 600 700 रुपए भी केजी होता है तो 202 ग्रेट की मैं यहां पर बात कर रहा हूं कि अगर हम एप्रो एप्रोक्स 400 रुपए केजी भी धरते हैं तो यहां पर हम इसको कैल्कुलेट कर पाएंगे 400 के हिसाब से इंटू आप किस तरह से प्राइस क्या होता है कैसे बनते हैं तो एंड में वीडियो में लगा दूँगा उसको आप देख लिजेगा तो चले